नमस्कार दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे लोकसभा के पदाधिकारी, अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष के बारे में। तो लोकसभा के, लोकसभा में लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के क्या कार्य होते हैं और लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की नियुक्ति कैसी होती है, तो आज हम इसके बारे में पढ़ेंगे। ये लोकसभा के पदाधिकारी कहे जाते हैं। तो आइए देखते हैं, संविधान के अनुच्छेद 93 के अनुसार लोकसभा स्वयं ही अपने सदस्यों में से एक अध्यक्ष और एक उपाध्यक्ष चुनेगी। कहने का मतलब हुआ कि संविधान के अनुच्छेद 93 में बताया गया है कि जो लोकसभा के सदस्य होते हैं उन्हीं में से एक अध्यक्ष चुना जाएगा और एक उपाध्यक्ष। तो ये कौन चुने है? ये लोकसभा। प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात जब लोकसभा का पहली बार आयोजन किया जाता है तो प्रोटेम स्पीकर के द्वारा नए निर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है। प्रोटेम स्पीकर उस समय तक कार्य करता है जब तक नए अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चयन नहीं कर लिया जाता है। तो प्रत्येक आम चुनाव के पश्चात जब लोकसभा का पहली बार आयोजन किया जाता है तो प्रोटेम स्पीकर द्वारा नए निर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, जो pro tem speaker pro tem speaker के द्वारा नवनिर्वाचित सदस्यों को शपथ दिलाई जाती है। और प्रोटेम स्पीकर उस समय तक कार्य करता है जब तक नए अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चयन नहीं कर लिया जाता है। अध्यक्ष उपाध्यक्ष को तथा उपाध्यक्ष अध्यक्ष को त्याग पत्र देता है। तो लोकसभा का अध्यक्ष जो होता है वो उपाध्यक्ष को तथा लोकसभा के उपाध्यक्ष जो होते हैं वो लोकसभा के अध्यक्ष को त्याग पत्र देता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। तो इसको आप ध्यान से पढ़िएगा कि अध्यक्ष उपाध्यक्ष को तथा उपाध्यक्ष अध्यक्ष को त्याग पत्र देता है। लोकसभा के अध्यक्ष अध्यक्ष के रूप में शपथ नहीं लेता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है, लोकसभा के अध्यक्ष का शपथ नहीं होता है बल्कि सामान्य सदस्य के रूप में शपथ लेता है। तो लोकसभा के सदस्य के रूप में वो शपथ लेता है और बाद में जब अध्यक्ष बन जाता है तो उसका कोई शपथ नहीं होता है। चौदह दिन के पूर्व सूचना देकर लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को पद से हटाया जा सकता है। चौदह दिन के पूर्व सूचना देकर लोकसभा के तत्कालीन समस्त सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प द्वारा अध्यक्ष तथा उपाध्यक्ष को पद से हटाया जा सकता है।
लोकसभा के भंग होने की स्थिति में अध्यक्ष अपना पद अगली लोकसभा की पहली बैठक होने तक रिक्त नहीं करता है। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। लोकसभा के सदस्य होने की भंग होने की स्थिति में अध्यक्ष अपना पद अगली लोकसभा की पहली बैठक होने तक रिक्त नहीं करता है। कहने का मतलब अगर लोकसभा भंग हो जाती है तो उसका अध्यक्ष अपने पद पर बना रहता है जब तक अगली लोकसभा की पहली बैठक होती है। तो उसके बाद अगर वही लोकसभा का अध्यक्ष रहेगा तो वही रहेगा, नहीं तो वो कोई दूसरा उस पद पर बैठेगा। लेकिन लोकसभा के भंग होते ही लोकसभा का अध्यक्ष अपने पद को रिक्त नहीं करता है। लोकसभा में अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए वरिष्ठ सदस्यों का पैनल, पैनल में से कोई व्यक्ति पीठासीन होता है। इस पैनल में आमतौर पर छः सदस्य होते हैं। कहने का मतलब हुआ कि लोकसभा अध्यक्ष अगर अनुपस्थित है सदन से तो उनकी जगह पे उपाध्यक्ष को पीठासीन अधिकारी बनाया जाता है। अगर मान लीजिए उपाध्यक्ष भी अनुपस्थित रहता है तो राष्ट्रपति द्वारा बनाए गए वरिष्ठ सदस्यों का पैनल में से कोई व्यक्ति पीठासीन होता है। इस पैनल में आमतौर पर छः सदस्य होते हैं। लोकसभा अध्यक्ष के कार्य एवं अधिकार। तो लोकसभा के अध्यक्ष के क्या कार्य होते हैं और उनके क्या अधिकार होते हैं? तो सदन के सदस्यों के प्रश्नों को स्वीकार करना, उन्हें नियमित करना व नियम के विरुद्ध घोषित करना। तो लोकसभा का बहुत महत्वपूर्ण कार्य होता है ये कि सदन के सदस्यों के प्रश्नों को स्वीकार करना, उन्हें नियमित करना व नियम के विरुद्ध घोषित करना। तो अगर कौन सा प्रश्न कानून के विरुद्ध है, ये घोषित करने का अधिकार लोकसभा के अध्यक्ष को होता है। किसी विषय को लेकर प्रस्तुत किया गया, किया जाने वाला कार्य स्थगन प्रस्ताव अध्यक्ष की अनुमति से पेश किया जा सकता है। किसी विषय को लेकर प्रस्तुत किया जाने वाला कार्य स्थगन प्रस्ताव अध्यक्ष की अनुमति से पेश किया जाता है। वह विचाराधीन विधेयक पर बहस रुकवा सकता है। लोकसभा अध्यक्ष विचाराधीन विधेयक पर बहस रुकवा सकता है। संसद सदस्यों को भाषण देने की अनुमति देना और भाषण, भाषणों का क्रम व समय निर्धारित करना, विभिन्न विधेयक व प्रस्तावों पर मतदान करवाना व परिणाम घोषित करना तथा मतों की मतों की समानता की स्थिति में निर्णायक मत देने का अधिकार, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर जैसे किसी प्रस्ताव पर मतदान होता है तो मान लीजिए दोनों तरफ से, पक्ष में विपक्ष में दोनों फिफ्टी फिफ्टी बराबर का मतदान हो जाता है, तो निर्णायक मत कौन देता है? लोकसभा का अध्यक्ष। स्थिति में निर्णायक मत, विभिन्न विधेयक व प्रस्तावों पर मतदान करवाना व परिणाम घोषित करना तथा मतों की समानता की स्थिति में निर्णायक मत देने का अधिकार। संसद संसद व राष्ट्रपति के मध्य होने वाला पत्र व्यवहार करना तथा कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय करना। तो कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण कार्य होता है लोकसभा के अध्यक्ष का। संसद व राष्ट्रपति के मध्य होने वाला पत्र व्यवहार करना तथा कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय करना। अध्यक्ष द्वारा धन विधेयक के रूप में प्रमाणित विधेयक की प्रकृति के प्रश्न पर न्यायालय में या किसी सदन में या राष्ट्रपति द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। अध्यक्ष द्वारा धन विधेयक के रूप में प्रमाणित विधेयक की प्रकृति के प्रश्न पर न्यायालय में या किसी सदन में या राष्ट्रपति द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। अगर लोकसभा का अध्यक्ष धन विधेयक बता दिया कि ये धन विधेयक है तो उसकी प्रकृति के बारे में प्रश्न आप न्यायालय में, किसी सदन में या राष्ट्रपति द्वारा करने पर विचार नहीं किया जाएगा। यदि उसकी आज्ञा से कोई विधेयक गजट में प्रकाशित हो जाता है तो उसे पेश करने के लिए किसी प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं रहती है। तो अगर उनकी आज्ञा से कोई विधेयक गजट में प्रकाशित हो जाता है तो उसे पेश करने के लिए किसी प्रस्ताव की आवश्यकता नहीं रहती है। लोकसभा में विपक्ष के नेता को राजकोष से वेतन प्राप्त होता है वह उसे कैबिनेट स्तर के मंत्री के समान समस्त सुविधाएँ प्राप्त होती है। लोकसभा में विपक्ष के नेता को राजकोष से वेतन प्राप्त होता है वह उसे कैबिनेट स्तर के मंत्री व समस्त सुविधाएँ प्राप्त होती है। प्रथम लोकसभा का कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 4 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन तक रही।
प्रथम लोकसभा अध्यक्ष श्री जी वी मावलंकर एवं उपाध्यक्ष अनंत शयनम थे। तो ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछा गया कि प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे, तो श्री जी वी मावलंकर एवं उपाध्यक्ष अनंत संयम। तो प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? श्री गणेश वासुदेव मावलंकर एवं उपाध्यक्ष अनंत संयम थे। तो इस प्रकार हमने लोकसभा लोकसभा के पदाधिकारी जो लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं उनके बारे में जानकारी ली। तो आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को। धन्यवाद।